नमस्कार कैसे हैं आप सभी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ दो तरह की सेव रेसिपी जो की बनाऊंगी मैं तावे से वो भी लोहे के तो मेरी वीडियो को आप इंड तक जरूर देखिएगा क्यूंकि मैंने यहाँ पर सारे इंगीडियंस को लास्ट में नोट कर दिया है आप वहां से चेक कर लिजिएगा तो बने रहे मेरे वीडियो के साथ बट उससे पहले मैं खुस्पु का नोजिया और मैं अपने चानल घर का जाएका विद्खुश्पु में आपका स्वागत करती हूं और मेरी यह वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीस इसे प्लीसिपी वह भी लोहे के तावे से तो यहां पर सबसे पहले हम एक वावल लेंगे और उसमें हम बेसन को च्छान लेंगे मैंने यहां पर आदा केजी बेसन लिया है फिर हम इसमें एड करेंगे हल्दी और टेस्ट के हिसाब से नमक और इसमें हम एड करेंगे रिफाइंड वाइल मैंने साथे इंगिडियन्स को वीडियो के लास्ट में नोट कर दिया है आप वहां से चेक कर लिजिएगा और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे दो त्यार कर लोंगी जैसा आठा रोटी का आठा होता है सेम वैसा ही इसका दो त्यार कर लेंगे आठा है लीजी अब डो तयार है अब हम इसमें थोड़ा सा वाइल लागा कर इसे 10 से 15 मिनिट का रेश्ट देंगे इसका मॉस्टुराइजर बना रहे तो हम इसे कपड़े से ढख के रखेंगे तो चलिए इसे 15 मिनिट का रेश्ट देते हैं और जब तक हम यहाँ पर इसे फ्राइ करने के लिए एक पैन चरहा लेंगे और मैंने यहाँ पर इतना कटोड़ी पानी इसमें यूज किया है तो पै तो लीजिए आपका इंतजार खत में मैंने आपको दिखाया कहा था ना कि मैं आपको लोहे की तावे से बनाना बताऊंगी तो देखिए बो है लोहे का तावा जो कि मैंने लोहार के यहां से बनवा कर लाया है आप भी इस तरह से बना सकते हैं और मैं यहाँ पर इसे में व बहुत ही असान है तो देखते हैं वाइल गर्म हुआ है कि नहीं तो इसे चेक करने के लिए हम इसमें थोड़ा सा एड़ करेंगे बेशन वाला डो यह अब उपड़ा गया तो हमारा वाइल गर्म है और वाइल को ज्यादा गर्म भी नहीं करना है 15 मिनट बाद हमारा डो भी तयार है अब हम थोड़ा सा पानी हाथ में लगाएंगे और इसका थोड़ा सा डो निकालेंगे बाहर और इसे तावा पर फील करेंगे और इसे हाथों से फैलाते रहेंगे इसे निकालना भी बहुत हीं असान है इसे हम धीमी आज पर एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे याइबा एक जए टृ लगा कंगी आटमी करेंगे 26. busy बापे time करेंगे खुड़ा मिनट के लिए। करेंगे दो थौबाओ के हैंगे खंगे अ आजए ip ב में गिए हैंपे एवा है कि एक दो मिनेट के बाद हम इसे किसी अस्टेनर में निकाल कर इसके तेल को छान लेंगे कि इसी तरह से हम आर बना लेते हैं हम आपको एक आर बना कर दिखाते हैं इसे आप राउंड राउंड करके भी घुमा सकते हैं यह बनाना बहुत ही असान है इसे भी हम एक दो मिनेट के लिए कुक कर लेंगे और फिर इसे किसी अस्टेनर से सहयता से इसे निकाल लेंगे आप मुझे इस्ट्राग्राम पर फॉलो कर सकते हैं मेरी इस्ट्राग्राम आईडिया कनोजिया खुश्वू 122 और घर का जायका विद्खुश्वू है ना बनाना बहुत ही असान इसी तरह से हम बाकी को भी बना लेते हैं तो लीजी हमारा से अब तयार है वो भी लोहे के तावे से अब मैं आपको यहाँ पर दो तरह का नमकीन बताऊंगी एक को हम बॉल में निकाल लेते हैं इसे आप चाय में डाल कर खाईएगा जिस तरह से आप बिस्किट खाते हैं न सेम वहाँ साब बहुत ही टेस्टी लगेगा आपका चाय खाने में और एक हम बनाएंगे चाय के साथ खाने वाला तो इसके लिए हम सारे सेप को एक वाल में निकाल लेंगे और फिर हम इसमें आइड करेंगे फ्राई किया हुआ चूड़ा और फिर फ्राई किया हुआ पिनट और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें आइड करेंगे जो की वीडियो के लास्ट में नोट है आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा और सारे मसाले को हम इसमें आइड करकर उसे हम मिक्स कर लेंगे तो लीजिए तयार है चाई के साथ खाने वाला नमकीन इसे हमें एर टाइड डिबे में बंद करकर इसे 1-2 महिने तक हम खा सकते हैं तो मैंने अभी चाई बनाया है तो मैं चाई के साथ इसे खाऊंगी तो चलिए हम इसे चाई के साथ खा लेते हैं बट आपको खाने के लिए आपको घर पड़ी से बनाना होगा और हमें कमेंट करकर बताना होगा कि आपको कैसा लगा तो लीजिए तयार है दो तरह का सेव नमकीन और इसे आप अपने घार पर बनाने के लिए वीडियो को मेरे इंग्रिडियन्स को नोट कर लिजिए जो कि ये है I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज इसे एक लाइक और अपने फ्रेंट फैमली में से जरूर करे और हमें कमेंट करकर बताएं कि हम आपके लिए क्या बनाएं तो हम इसे टेस्ट करकर बताते हैं कि ये कैसा बना है ये बहुत ही करकदार है I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज इसे एक लाइक और अपने फ्रेंट फैमिली में सियाख जरूर करे और हमें कमेंट करकर बताएं कि हम आपके लिए क्या बनाए और सबसे खास, सबसे इंपर्टेंट बात, अगर आप फर्स्ट पर मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें क्योंकि सबस्क्राइब करने पर पैसा नहीं लगता वट मेरा होसला जरूर बरता है, आगे काम करने को तो फीड मिलते हैं इसी तरह के इंट्रेस्टिंग कम बजट में बनने वाले वीडियो के साथ अपने चैनल घर का जाएका विद्खुशू में जब तक खुश रहिए, खुशियां बाटती रहिए और आज पास सफाई बनाई रखिए क्यूंकि अपना भारत स्वक्ष भारत और चलते चलते इन दोन वीडियो में से किसी एक पर किलिक विक करते जाएं यहां पी भी आपको बहुत ही इंट्रेस्टिंग और डिलीजियस डिसस की रेसिपी मिलेगी थैंक यू और नमस्कार